हमारे ब्रम्हान में ढूडा गया अभी तक का सबसे विशाल ब्लाक होल एबिल 1201 नाम के एक गेलेक्सी क्लस्टर में है। ये गेलेक्सी क्लस्टर बहुत ही विशाल है और इसमें बहुत बड़ी गेलेक्सीज हैं। इस ब्लाक होल का द्रविमान 32.7 अरब सूरी के बराबर है जो इसे एक अल्ट्रा मैसिव ब्लाक होल बना देता है। ऐसे ब्लाक होल हमारे ब्रम्हान में बहुत कम मात्रा में ऑब्जर्व करने को मिलते हैं। पहले वज्यानिक ऐसा मानते थे कि ब्रम्हान में जितने भी विशाल ब्लाक होल है वो सिर्फ किसी विशाल गेलेक्सी के केंदर में ही होते हैं। इसका सबसे अच्छा उधारण हमारे गेलेक्सी के बीच सेजिटेरियस एस स्टार ब्लाक होल है। इसका द्रव्यमान करीब 40 लाक सूरे के बराबर है और यही कारण है कि ये इतनी विशाल गैलेक्सी को ग्रैविटेशनली होल्ड करके रखे हुए है ब्रहमान में जितनी भी विशाल गैलेक्सी हैं उनके केंद्र में हमें एक सुपर मैसिव ब्लाक होल देखने को मिलता ही मिलता है लेकिन हाल ही में हुई कुछ डिस्कवरीज में ये पता चला है कि ऐसा हमेशा जरूरी नहीं है ये बात वेग्यानिकों को थियोरी में तो बहुत पहले से ही पता थी लेकिन प्राक्टिकली उनको हाल ही में इसके सबूत मिले हैं 20 साल पहले हुई कुछ रिसर्च में ये पता चला था कि एक छूटी गैलेक्सी के अंदर भी सुपर मैसिव ब्लाक होल हो सकता है लेकिन ऐसी किसी भी सिस्टम का स्टेवल होना बहुत ही मुश्किल बात है वेग्यानिकों के बनाए गए सिमूलेशन से ये पता चला कि अगर कोई इतना विशाल ब्लाक होल इतनी छूटी सी गैलेक्सी में होगा तो वो अपने आप ही उस गैलेक्सी से बाहर आ जाएगा सीधी सी बात है कि ये प्रोसेस ना सिर्फ बहुत लंबा होगा बलकि बहुत ज़ादा तबाही बहरा भी होगा 2023 की ही शुरुआत में वेग्यानिकों ने एक ऐसे ब्लाक होल की डिसकवरी की थी जिसके पीछे तारों की एक बहुत लंबी पूँच को देखा जा सकता है वेग्यानिक बताते हैं कि ज़्यादा विशाल होने की वज़े से एक ब्लाक होल छोटी गैलेक्सी में स्टेबल नहीं रह पाता है और धीरे धीरे उस गैलेक्सी से बाहर की ओर जाने लगता है केंदर में ना होने की वज़े से गैलेक्सी का सारा मेटर इस ब्लाक होल का या तो चकर लगाने लगता है या फिर इसके पीछे पड़ जाता है जो मैटर इसका चकर लगाने लगता है वो अंततहा इसके अंदर ही चला जाता है जो मैटर बच चाता है वो ऐसी पूँच को फॉर्म कर लेता है कुछ वेग्यानिक अभी भी इस बात को लेकर निशित नहीं है कि ये पूँच एक बड़े ब्लाक होल के गेलेक्सी से बाहर निकलने से बनी है या नहीं हाला कि फिलहाल की अब्जवेशन इसी बात की ओर इशारा करती है कि ये ब्लाक होल इंजेक्शन का ही एक एक सामपल है वेग्यानिक बताते हैं कि शुरुआत में हर गेलेक्सी के किंदर में एक छोटा ब्लाक होल ही होता था लेकिन गेलाक्टिक कैनिबलाजम नाम के एक प्रोसेस की वज़े से ब्लाक होल और गेलेक्सी दोनों का ही साइज समय के साथ साथ बढ़ता चला गया है आपकी जानकारे के लिए बता दू कि गेलाक्टिक कैनिबलाजम उस प्रोसेस को कहते हैं जिसके जरिये एक गेलेक्सी दूसरी गेलेक्सी को अपने साथ जोड़ कर अपने साइज को इंक्रीज कर लेती है ये ब्रम्हान में होने वाला एक बहुत ही कॉमन प्रोसेस है जो आल्मोस्ट हर गेलेक्सी में ही देखा जाता है आपको जानकर हैरानी होगी कि हमारी मिलकी वे गेलेक्सी खुद भी बहुत सारी दूसरी गेलेक्सी को अपने अंदर जोड़ चुकी है और ये प्रोसेस आज भी चल रहा है एक समय ऐसा भी आएगा जब मिलकी वे गेलेक्सी और एंडरो मेटा गेलेक्सी भी आपस में जोड़ जाएंगे और एक सुपर मैसिफ गेलेक्सी की फॉर्मिशन कर लेंगे जिन ब्लाक होल्स को गैलेक्सी द्वारा बाहर निकाला जाता है वो या तो किसी दूसरे गैलेक्सी को जाकर जोईन कर लेते हैं या फर इंतरिक्ष में ऐसे ही आवारा घूमते रहते हैं विज्ञानिक बताते हैं कि हमारे ब्रह्मान के शुरुआत में भी ऐसे बहुत सारे ब्लाक होल थे जिनकी वजह से आज हमें इतनी विशाल गैलेक्सी देखने को मिलती है आज के लिए बस इतना ही जहन दोस्तों